Hello friends, welcome to Kajal's kitchen. आज हम बनाएंगे आलू के पापड़, वो भी हम साल भर के लिए स्टोर कर सकते हैं वैसे पापड़। ये पापड़ हमें इंस्टेंट बन जाते हैं और एकदम क्रिस्पी और एकदम फुले फुले। इसको हम रोस्ट भी कर सकते हैं और फ्राई भी कर सकते हैं। एक बार सारे पापड़ बनाओ और एक साल तक के लिए आप पापड़ का एंजॉय कर सकते हैं। तो ये पापड़ आप ज़रूर ट्राई करना, ये एकदम क्रिस्पी बनते हैं ये और एकदम पतले भी बनते हैं। इसे आप ज़रूर ट्राई करना, ये आपको और आपके बच्चे को बहुत पसंद आएंगे। ये पापड़ खाने के बाद सारे पापड़ आप भूल जाओगे। तो यहाँ हम स्टार्ट करते हैं आज की ये रेसिपी। तो यहाँ हमने लिए है चार बड़े आलू। यहाँ हमने इस साइज़ के आलू लेने हैं, आपके पास जो आलू हो वो आप ले सकते हैं। तो यहाँ हम इसके छिलके निकाल देंगे, बिल्कुल इस तरह से हमें पूरा छिलका निकाल देना है। तो यहाँ हमने बिल्कुल इस तरह से सारे आलू के छिलके निकाल दिए हैं। यहाँ हमने बड़ा बाउल लिया है, इस अंदर हम थोड़ा सा पानी लेंगे और सारे सारे आलू इसके अंदर डाल देंगे। तो यहाँ हमें आलू को इस तरह से कट कर लेना है। आप ऐसे ही बॉईल करना है हमें सारे आलू को। तो सारे आलू को हम अच्छे से शेप देकर कट कर लेंगे। आपको जैसा शेप पसंद है वैसा शेप दे सकते हैं। तो मैंने यहाँ इतने बड़े बड़े आलू रखे हैं, आप चाहे तो छिलके के साथ ही आप बॉईल कर सकते हैं। तो यहाँ हमें चारों आलू को अच्छे से कट कर लेना है। तो इसे हम कट कर लिए हैं सब आलू और इसे हम अच्छे पानी से वॉश कर लेंगे। तीन से चार बार के लिए इसको वॉश करना है। तो चलिए वॉश करते हैं और सारा सारा डस्ट निकाल देते हैं। इसमें जो क्षार है वो निकाल देना है। तो एकदम क्लीन पानी हो इतना हमें वॉश करना है। तो यहाँ हम एक कुकर लेंगे, इसमें सारे आलू के टुकड़े इसके अंदर ही डाल देंगे। बिल्कुल इस तरह से हमें डाल देना है और इसके अंदर जो पानी है वो इसके अंदर ही डाल देंगे। तो यहाँ हम tast according salt डालेंगे और कुकर का ढक्कन बंद करके इसको हम तीन से चार विसल लगा देंगे। तो यहाँ हमारी सारे आलू बॉईल हो चुके हैं। इससे हम छन्नी की मदद से सारे आलू को निकाल देंगे। बिल्कुल इस तरह से हमें पानी निकाल देना है।
और दो मिनट के लिए इसको छन्नी में ही रहने देना है, जिससे हमारे आलू एकदम ड्राई हो जाए। तो यहाँ हमारे सारे आलू ड्राई हो चुके हैं। इसको हम एक बड़ा बाउल लेंगे, इसके अंदर छन्नी रख देंगे और सारे आलू को इसके अंदर डालकर इसको छान लेंगे, जिससे हमारे पापड़ में कोई लम्स ना रहे। तो बिल्कुल इस तरह से आप कर सकते हैं। यहाँ आप क्रश भी कर सकते हैं सारे आलू को। तो हमें यहाँ सारे आलू को परफेक्टली छान लेना है। तो सारे आलू हमारे छान कर तैयार है। इसके अंदर हम सारे मसाले डालेंगे। यहाँ हमने लिए है वन टेबलस्पून जितना chilli flakes, half tablespoon लिया है मरी का पाउडर। यहाँ हमने डाला है हाफ टेबलस्पून जितना पापड़ का जो पाउडर मिलता है मार्केट में वो, और टू टेबलस्पून जितना ज़ीरा डाला है। हाफ टेबलस्पून हींग डालनी है, जिसे हम हमारे बच्चे को पापड़ आसानी से पच जाए। और हाफ टेबलस्पून काला नमक डाला है और थोड़ा सा हरा धनिया डालना है हमें, जिससे हमारे पापड़ एकदम सुंदर दिखेंगे। तो यहाँ हम सारे मसाले को स्पैचुला से मिक्स कर देंगे, जिससे हमारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ हम इस तरह से मिक्स कर देंगे। यहाँ हम हाथों से मिक्स नहीं करेंगे। तो यहाँ हमारा पापड़ का डो बनकर तैयार है। यहाँ हमने पापड़ का मशीन लिया है। इसके अंदर हम एक प्लास्टिक लगा देंगे। प्लास्टिक की बैग जो आती है इसको हम अच्छे से कट करके शेप दे देंगे और थोड़ा सा ऑयल लगाकर ये प्लास्टिक इसके ऊपर लगा देंगे। तो यहाँ हम थोड़ा सा हमारा जो पापड़ का डो है वो लेंगे और स्पैचुला से आधा कट कर लेंगे और इसको हम इस तरह से एक राउंड शेप दे देंगे और इसके ऊपर हम प्लास्टिक की बैग लगा देंगे और इसको हल्का सा प्रेस कर देंगे। तो आप देख सकते हैं बढ़िया से हमारे पापड़ बनकर तैयार है। एकदम पतला हमारा पापड़ बनकर तैयार है। और इसे हम इस तरह से आसानी से ऊपर का प्लास्टिक निकल जाता है। तो आप देख सकते हैं कि एकदम पतले हमारे कागज़ जैसे पापड़ बनकर तैयार है। आपके पास मशीन नहीं है तो मैं यहाँ एक पापड़ आपको हाथों से हाथों से कैसे बनता है वैसे भी मैं आपको दिखाऊंगी। तो यहाँ हमने एक लोइया लिया है, इसको हम इस तरह से हल्के हाथों से फैला देना है। जैसे हम रोटी का शेप देते हैं वैसा ही हम हाथों से इस तरह से शेप दे सकते हैं। इससे भी हमें एकदम पतला पापड़ हमारा बन जाता है बिल्कुल आसानी से। तो आप देख सकते हैं ये भी हमारा एकदम पापड़ कागज़ जितना पतला बनकर तैयार है। तो इसे भी हम इसके ऊपर की प्लास्टिक जो है वो आसानी से निकाल देंगे। हाथों से भी हमारे पापड़ एकदम पतले कागज़ जैसे पापड़ बनते हैं। तो आप देख सकते हैं कि एकदम ट्रांसपेरेंट बने हैं ना हमारे पापड़। तो तुम्हारे पापड़ आसानी नहीं निकलते हैं तो इसे आप पापड़ के आउटिंग प्रेस करके निकाल सकते हैं। तो यहाँ मैंने एक प्लास्टिक के ऊपर इस तरह से पापड़ को पलटा दिया है और रख दिया है सुखाने के लिए। तो देख सकते हैं कि एकदम आसानी से हमारे पापड़ निकल जाते हैं। तो यहाँ हम सारे पापड़ को इसके ऊपर ही सुखा देंगे। तो बढ़िया से बने हैं ना हमारे आज के आलू के पापड़। तो यहाँ हमने सारे पापड़ बना के सुखा दिए हैं। चार आलू से, सिर्फ चार आलू से हमें सौ आलू बनकर तैयार होते हैं। दो तीन घंटे के बाद आप देख सकते हैं कि हमारे पापड़ आसानी से प्लास्टिक में से निकल जाते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारा पापड़ टूट भी नहीं रहा है, एकदम बढ़िया से हमारे पापड़ इसके ऊपर से निकल गए हैं। बने हैं ना एकदम ट्रांसपेरेंट पापड़। तो यहाँ हम सारे पापड़ को इस तरह से निकाल देंगे और पलटा देंगे। तो यहाँ हमारे पापड़ सारे सूख कर तैयार है। इसे हम धूप में दो घंटे के लिए रख देंगे, जिससे हमारे पापड़ का कलर एकदम चेंज नहीं होगा और बढ़िया से कलर आ जाएगा। तो आप आज की ये रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलना और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलना, जिससे हमारा नेक्स्ट वीडियो आप तक पहले पहुंचे। चलिए इसे हम फ्राई करके आपको दिखाते हैं और रोस्ट करके भी दिखाते हैं। तो यहाँ हम एक पापड़ लेंगे। तो इसको आप देख सकते हैं कि कितना पतला और कितना ट्रांसपेरेंट पापड़ हमारा बनकर तैयार है। तो चलिए इसे हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ हमने एक पैन में गरम ऑयल होने के लिए रख दिया था। तो आप देख सकते हैं कि हमारा पापड़ कैसे फूलकर बनकर तैयार है। तो हम एक पापड़ आपको और दिखाएंगे। इसके अंदर डालते ही पापड़ ऊपर आ जाते हैं और फूले फूले भी हमारे पापड़ बनकर तैयार होते हैं। तो आप ये ज़रूर बनाना। और इसे हम एक पापड़ को आपको रोस्ट करके भी दिखाते हैं। तो यहाँ हम गैस की फ्लेम स्लो ही रखेंगे और स्लो फ्लेम में ही हल्के पापड़ को रोस्ट करेंगे। बिल्कुल इस तरह से हमें रोस्ट करना है। आपको ध्यान रखना है कि यहाँ गैस की फ्लेम स्लो ही रखनी है, फास्ट रखोगे तो पूरा पापड़ जल कर जल जाएगा। तो इस तरह से सारे पापड़ हमें रोस्ट कर देने हैं।
तो एक पापड़ आपको मैं और दिखाती हूँ कि कैसे हम रोस्ट करेंगे जिससे हमारे पापड़ जले ना। तो इस तरह से आपको पलटाना है, बिल्कुल इस तरह से। तो इस तरह से आप पापड़ रोस्ट करेंगे तो आपका पापड़ जलेगा नहीं और खाने में भी बहुत बढ़िया से लगेगा। ये पापड़ रोस्ट किया हुआ भी हमें बहुत ही अच्छा लगता है। जैसे हम डोसा पेपर खाते हैं वैसा टेस्ट हमें आता है और बच्चे को भी बहुत पसंद आता है। तो यहाँ हमारे पापड़ रोस्ट होकर तैयार है और फ्राई होकर भी तैयार है। ये आप ज़रूर ट्राई करना, आपके बच्चे को बहुत पसंद आएंगे और बार-बार ये पापड़ आपके बच्चे खाएंगे। तो यहाँ मैं आपको एक पापड़ लेकर तोड़ के दिखाती हूँ कि कैसे पापड़ हमारे बने हैं और कैसे क्रिस्पी बने हैं। एकदम पतले से पापड़ हमें बनते हैं हमारे। तो यहाँ हमें एक पापड़ ले लिया है और देख सकते हैं कि एकदम करकरा और एकदम पतला सा हमारा पापड़ बनकर तैयार है। इसे आप ज़रूर ट्राई करना। आप देख सकते हैं कि एकदम पतला पापड़ बनकर तैयार है। तो आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।